Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel soulful journey. आज मैं आपके लिए कलेक्टिव रीडिंग लेकर आई हूँ। Ishwar Ka Naam लेकर आप कोई भी एक नाम सोचें और मैं आपको बताऊंगी कि उस पर्सन की current feelings aapke liye kya hai। आप जिस पर्सन के बारे में सोच रहे हैं वो पर्सन आपको लेकर क्या सोचते हैं। कलेक्टिव रीडिंग रहने वाली है तो बहुत सारी एनर्जी निकल कर आएगी। जो भी एनर्जी आपके साथ रेजोनेट होगी आप उस एनर्जी को पिक कीजिएगा, बाकी की एनर्जी आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। जनरल एनर्जीज हैं, बहुत सारे लोगों के साथ रेजोनेट करेगी और कुछ ऐसे भी होंगे जिनके साथ नहीं रेजोनेट करेगी। तो अगर ज़्यादा आपको क्लैरिटी चाहिए तो आप अपनी पर्सनल रीडिंग बुक कर सकते हैं, ठीक है। पर्सनल रीडिंग बुक करने के लिए आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू ये बुकिंग कर सकते हैं। डायरेक्ट कॉल मत कीजिएगा, कॉल उठाना फिजिबल नहीं होता है, पहले अपॉइंटमेंट बुक होती है और फ्री रीडिंग्स नहीं करती हूँ मैं, चार्जेबल है रीडिंग, तो आप व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करके चार्जेस पता कर सकते हैं, ठीक है। सो, जिस पर्सन का आपको नाम सोचना है वो कोई भी हो सकता है, आपका कोई फ्रेंड है, आपका कोई कलीग है, आपके पार्टनर है, आपके हस्बैंड है, आपकी वाइफ है, या कोई रिलेटिव है, कोई क्रश है, किसी का भी नाम आप सोच सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने कहा कलेक्टिव रीडिंग है तो सभी ज़ोडिएक साइंस के साथ रेजोनेट होगी। सो, आइए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि वो पर्सन आपको एज अ पर्सनालिटी किस तरह का देखते हैं, उस पर्सन को आपकी पर्सनालिटी किस तरह की लगती है। जब तक मैं कार्ड्स निकाल रही हूँ आप उस पर्सन के नाम के ऊपर फोकस कीजिए, फिर हम देखते हैं कि उस पर्सन को आपकी पर्सनालिटी किस तरह की लगती है। पहला कार्ड है गॉसिप का कार्ड है। The next card over here is vampire का कार्ड है, फादर का कार्ड है। The next card is mystic का कार्ड है। The next card over here is addict का कार्ड है। The next card over here is scribe का कार्ड है। The next card is shape shifter का कार्ड है यहाँ पर। The next card is lover का कार्ड है and bottom of the deck पर हीलर का कार्ड। तो इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप कान के कच्चे हैं। मतलब अगर कोई पर्सन आपको कुछ भी बोलता है आप उसी टाइम तो रिएक्ट नहीं करते हैं, बट वो बातें ना आपके दिमाग में कहीं ना कहीं चलती रहती हैं, ठीक है। आप किसी के अगेंस्ट कोई बात नहीं करते हैं, लेकिन अगर आपको कोई भी पर्सन कोई भी बात कहता है तो उसे आप अपनी समझदारी से सोचने समझने की कोशिश नहीं करते हैं, मतलब उसे एनालाइज नहीं करते हैं, आप उस पर्सन पर यकीन करते हैं। इसका मतलब यहाँ पर दो करेक्टरिस्टिक्स आपकी इस पर्सन को लगती हैं। एक तो आप कान के कच्चे हैं, दूसरा आप दूसरों पर ना बहुत जल्दी यकीन कर लेते हैं। आपका खुद का नेचर ऐसा है कि आप किसी की कोई भी सीक्रेट इंफॉर्मेशन आगे पास नहीं करते हैं, आप दूसरों का कॉन्फिडेंस नहीं तोड़ते हैं, बट जनरली लोग आपका कॉन्फिडेंस तोड़ते हैं, लोग आपको चीट करते हैं, ठीक है। तो ये, ये पर्सन आपको लेकर फील करते हैं। यहाँ पर एक पॉजिटिव एट्रीब्यूट भी इस पर्सन को आपका लगता है और एक नेगेटिव एट्रीब्यूट भी लगता है। पॉजिटिव एट्रीब्यूट ये लगता है कि आप किसी की भी बात को अपने तक रखते हैं, और नेगेटिव ये लगता है कि कोई भी आपको अपनी बातों में ले लेता है। यहाँ पर वैम्पायर का कार्ड है। इस पर्सन को ये लगता है कि आप अपनी लाइफ में उन चीज़ों को बहुत देरी से पहचानते हैं जिस चीज़ की वजह से आप अपनी लाइफ में सफ़र कर रहे होते हैं। आपको सच्चाई का जो अनुभव है ना वो बहुत बाद में होता है, तब तक चीज़ें आपके हाथ से निकल चुकी होती हैं। आप किसी का फ़ायदा नहीं उठाते हैं, बट लोग जनरली आपका फ़ायदा उठाते हैं। आप किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं, लेकिन लोग आपको अपने मतलब के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये पर्सन आपको लेकर ये फील करते हैं। इस पर्सन को मुझे ऐसा लग रहा है कि आप पर किसी तरीके का कोई गुस्सा भी है। जिस तरह की इस पर्सन की एनर्जीज हैं या ये पर्सन आपको लेकर एक थॉट प्रोसेस रख रहे हैं, तो इन्हें आपसे कोई नाराज़गी है, कोई गुस्सा तो ज़रूर है यहाँ पर नज़र आ रहा है। इस पर्सन को ये पता है कि आप ना एक फादर लाइक पर्सनालिटी है। फादर लाइक पर्सनालिटी का मतलब ये है जो दूसरों के लिए लाइफ सर्वाइवल मोड बनता है वही फादर होता है, ठीक है। आप अपने फादर के एट्रीब्यूट्स को जान लीजिए, आपको पता लगेगा ना कि फादर की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं और फादर क्या कुछ करते हैं बच्चों के लिए। ऐसे ही आप दूसरों की लाइफ को क्रिएट करने में उनकी मदद करते हैं, सपोर्ट करते हैं, लोगों की ज़िंदगी के अंदर पॉजिटिविटी भरते हैं, बट सामने से आपको ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है। आप किसी को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करते हैं, बट सामने वाला पर्सन कहीं ना कहीं आपको बाद में ये बात कह देता है कि आप उस पर्सन को डिक्टेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप एक इमोशनल फूल हैं, आप इमोशंस के बहाव में बहुत जल्दी बह जाते हैं। बहुत क्लियरली ये पर्सन आपको ऑब्जर्व कर रहे हैं और ये चीज़ें मैं नहीं कह रही हूँ, इस पर्सन को आपके बारे में ऐसी चीज़ लगती है। अगर मैं भी किसी का नाम सोचूंगी तो मेरे बारे में भी तो किसी को ये बात लग रही होगी, ठीक है। तो इसलिए इस बात को इतना ज़्यादा सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है, बट इस पर्सन को आपके बारे में ऐसा ही लगता है, ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, इससे अपने आप को डिस्टर्ब मत कीजिएगा। यहाँ पर मिस्टिक का कार्ड है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप ना बहुत सीक्रेटिव हो गए हैं, आपने एक्चुअली दुनिया में इतने धक्के खाए हैं, लोगों से इतने झटके मिले हैं आपको कि आपने अपना कनेक्शन जो डिवाइन के साथ है ना वो बहुत मजबूत बना दिया है। और आप एक ऐसे पर्सन हैं जो सोल लेवल पर डिवाइन से कनेक्ट होते हैं। आप दूसरों के सामने मतलब दिखावा नहीं करते हैं कि आपने डिवाइन से कोई कनेक्शन बनाया, ये एक आपका अल्टीमेट कनेक्शन बना है, ये इस पर्सन को फील होता है क्योंकि इतना सब कुछ होने के बाद भी डिवाइन आपको कहीं ना कहीं हर एक चीज़ से प्रोटेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर एडिक्ट का कार्ड है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप से अगर कोई भी इंसान बात भी कर लेना उसे आपकी एडिक्शन हो जाती है, क्योंकि आप दूसरे पर्सन को उसकी लाइफ को चैनलाइज करने में बहुत मदद भी करते हैं और सेल्फलेसली आप ये चीज़ करते हैं। आपके पर्सन जो भी हैं ये, उन्हें ऐसा भी लगता है कि आप अपनी ऑनेस्टी को कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। ये आपकी जो नेचर में ना सबसे अच्छा पॉइंट इस पर्सन को लगता है। आप किसी चीज़ से एडिक्ट नहीं होते हैं। लोग आपके एडिक्शन में आ जाते हैं लेकिन आपको किसी की एडिक्शन नहीं होती है। आप सामने वाले पर्सन के बिना सर्वाइव कर सकते हैं लेकिन सामने वाला पर्सन आपके बिना सर्वाइव नहीं कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर स्क्राइब का कार्ड है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा नॉलेज है, बहुत इंफॉर्मेशन आपने कलेक्ट की है अपनी लाइफ के एक्सपीरियंसेस से, लेकिन आप वो इंफॉर्मेशन, वो नॉलेज ऐसे ही नहीं लोगों में बांटते रहते हैं। आप एक अच्छे सलाहकार हो सकते हैं, आपसे एडवाइस लेनी चाहिए लोगों को अपनी लाइफ में। आप शो ऑफ नहीं करते हैं, अपनी नॉलेज को शो ऑफ नहीं करते हैं, लेकिन आपकी विजडम बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। यहाँ पर शेप शिफ्टर का कार्ड है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपके अंदर एक ऐसी काबिलियत अब पैदा हो गई है कि आप लाइफ को ना अलग-अलग चीज़ों में अब डिवाइड कर चुके हैं। आपने अपने बैटल्स को बड़े ध्यान से चूज़ किया है। आप जहाँ पर ज़रूरत होती है स्पिरिचुअली एक्ट करते हैं, आप जहाँ पर ज़रूरत होती है इमोशनली एक्ट करते हैं, जहाँ पर फियर डेवलप हो रहा है आपका, उस फियर को रिलीज़ कैसे करना है वो चीज़ आप सीख गए हैं। जहाँ पर आपको बोलना है वो आपको पता है, जहाँ पर आपको चुप रहना है वो भी आपको पता है, और डिवाइन के साथ कनेक्शन तो आपका अल्टीमेट है ही, ठीक है। और ये सब चीज़ें आप लोगों से छुपा कर रखते हैं। आप किसी के सामने ये शो नहीं करते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज है, आपने अपने आप पर इतना ज़्यादा काम किया है। आप अपनी नॉलेज को प्रिजर्व करना इसलिए इम्पोर्टेंट समझते हैं क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि अगर सामने वाले के कर्म ही वैसे नहीं है जो इस नॉलेज को रिसीव कर पाए, उस नॉलेज को देने का उस पर्सन को कोई फ़ायदा नहीं है। ये जो भी पर्सन है, मुझे नहीं पता है कि ये पर्सन मेरी लाइफ में भी कौन है, लेकिन ये पर्सन आपको बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, ठीक है। इस पर्सन ने आपको बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया है पहले भी और अब भी, लेकिन इस पर्सन का कोई गुस्सा आपके साथ जुड़ा हुआ है, ये पर्सन किसी बात से आपसे नाराज ज़रूर है। लवर का कार्ड है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप एक ऐसे पर्सन हैं जो बहुत पैशनेट होकर हर relationship को निभाते हैं। आप किसी की एप्रिसिएशन का वेट नहीं करते हैं। आप ये नहीं सोचते हैं कि कोई पर्सन आपको एप्रिशिएट करेगा आपके एफर्ट्स के लिए कि नहीं। आप अगर किसी के लिए करने की कोशिश करते हैं कुछ भी तो आप हंड्रेड परसेंट करते हैं, ठीक है। आप अपने लव में ऑब्सेशन नहीं लेकर आते हैं। आप सेल्फ डिस्ट्रक्टिव एनर्जीज वाले पर्सन नहीं हैं। आप खुद को किसी के लिए हार्म नहीं करते हैं, लेकिन दूसरों को उनकी खुशियां ज़रूर देते हैं। ऐसा ये पर्सन आपको लेकर फील करते हैं। यहाँ पर हीलर का कार्ड है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपने बहुत जुनून से अपनी बॉडी, माइंड और स्पिरिट को रिपेयर किया है। आपके अंदर ये काबिलियत अब आ गई है कि आप किसी भी पेन को हीलिंग में चेंज करते हैं। मतलब आपका नज़रिया अब चीज़ों को लेकर इतना अच्छा हो गया कि अगर आपको कोई हर्ट भी करता है ना, तो आप ये समझते हैं कि ये आपका कर्मा है या उस पर्सन का कर्मा है, कोई बात नहीं। आपको चीज़ों को let go करना बहुत अच्छे तरीके से आ गया है। आप किसी भी पर्सन की कोई एडवांटेज उठाने की कोशिश नहीं करते हैं। आप अपना ध्यान रखते हैं, अपनों का ध्यान रखते हैं। आपके लिए खुद को प्राथमिकता देना आपकी लाइफ की प्राइम इंपॉर्टेंस बन गई है। ऐसा ये पर्सन आपको लेकर फील करते हैं। देखिए, ये जो भी पर्सन है ना, आज के टाइम पर भी ये आपको क्लोजली ऑब्जर्व कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये ट्रायड ये आपके अंदर देख रहे हैं ना, ये एट्रीब्यूट ये आपके अंदर देख रहे हैं, तो अभी हाल फिलहाल में ही ये एट्रीब्यूट आपके अंदर बना है, ठीक है। सो आइए अब हम इस डेक से देखते हैं कि ये पर्सन आपको लेकर क्या फील करते हैं। इस पर्सन की current feelings आपको लेकर क्या है, जिन्होंने आपके बारे में इतनी चीजें ऑब्जर्व की हैं, वो आपको लेकर फील क्या करते हैं। टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है, नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, एट ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है, the next card is the world का कार्ड है यहाँ पर, the next card is queen of wands का कार्ड है, the next card over here is seven of cups का कार्ड है, the next card over here is page of swords का कार्ड है, the next card over here is four of cups का कार्ड है and bottom of the deck पर सेवन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। ये पर्सन ये फील करते हैं कि आपको बहुत सारे ट्रस्ट इश्यूज हैं, आप दूसरों पर अब यकीन नहीं करते हैं। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये पर्सन आपको लेकर फील करते हैं। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपका बिलीफ सिस्टम अब बहुत स्ट्रांग हो गया है, जो चीज़ आपके बिलीफ सिस्टम में फिट नहीं बैठती है उस चीज़ को आप अपने जीवन से दूर कर देते हैं, उस चीज़ से आप खुद दूर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ये पर्सन आपको लेकर फील करते हैं। इस पर्सन को ये बात पता है कि आप कितनी मेहनत करके अपनी लाइफ में इस पोजीशन पर पहुँचे हैं, इस जगह पर पहुँचे हैं जहाँ पर आज आपने अपने हर दुख को अपनी खुशी में बदलने की कोशिश भी की है और इसे बदलना सीख भी लिया। इस पर्सन को ये फील होता है कि इस पर्सन ने आपका साथ तब नहीं दिया जब आप बहुत ही ज़्यादा बर्डन स्टेट में थे। आपने अपनी लाइफ के अंदर बहुत सारे चैलेंजेस देखे हैं और इस पर्सन को उन चैलेंजेस के बारे में पता भी है। इस पर्सन को ऐसा फील होता है कि आपने अपनी पेन को अपनी स्ट्रेंथ बना लिया है। इस पर्सन को ये फील होता है आपको लेकर कि आप यूनिडायरेक्शनल हो गए हैं और आप उसी दिशा में आगे बढ़ते हैं जिस दिशा में आगे बढ़कर आपको खुशी मिलती है। आप इस चीज़ में बिल्कुल भी फोकस नहीं है कि दूसरा पर्सन आपको लेकर क्या सोच रहा है। आपके लिए आपका एक्सपीरियंस ही सब कुछ है। आपका दिल दिमाग जिस डायरेक्शन में आपको आगे बढ़ने के लिए कहता है आप उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ते हैं। उससे आपका फ़ायदा हो रहा है वेल एंड गुड, किसी और का फ़ायदा हो रहा है वेल एंड गुड। अगर कोई आपको रोकने की कोशिश करता है तो आप किसी के कहने पर नहीं रुकते हैं। आपने अपनी लाइफ के अंदर से ये इल्यूजन की एनर्जीज को बाहर निकाल फेंका है। अब आप किसी भी इल्यूजन की एनर्जीज में नहीं हैं। आप अपनी लाइफ को लेकर बहुत सॉर्टेड हैं। आपको पता है कि आपको आपकी लाइफ में क्या करना है। आपने अपनी लाइफ की उलझन को अपने लेवल पर सुलझा लिया है। ऐसा ये पर्सन आपको लेकर फील करते हैं। इस पर्सन को पता है कि अब आप किसी प्रोकास्टिनेशन की एनर्जीज में नहीं हैं और कोई पर्सन आपको उन एनर्जीज में धकेल भी नहीं सकता है। अगर कोई पर्सन आपको अपनी बातों से डराने की कोशिश करता है तो आप उस पर्सन से डरते नहीं हैं, बल्कि हर एक बात का डटकर सामना करते हैं। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपने ना अपने अंदर अपने इमोशंस को दबा लिया है, लेकिन आज भी आप कहीं ना कहीं किसी प्रपोजल का वेट कर रहे हैं। आप एक्सपेक्टेशंस रखते हैं लेकिन उन एक्सपेक्टेशंस को किसी के सामने भी शो नहीं करते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग एनर्जी निकल कर आई है और बहुत ही आज डिफरेंट टाइप की एनर्जी निकल कर आई है। I am really surprise to see कि कैसे कोई पर्सन किसी और को जज कर रहा है। मतलब अगर मैं भी किसी का नाम सोचूँगी तो कोई पर्सन मुझे भी बैठकर जज कर रहा है। मतलब इट इज़ वेरी लाइक, कह सकते हैं आप इस चीज़ को कि जजमेंटल हो रहा है कोई पर्सन आपको लेकर, और उसके अंदर जो आपको लेकर फीलिंग्स हैं उसमें प्यार भी है, गुस्सा भी है, शर्मिंदगी भी है, ठीक है। ये पर्सन ना आपसे कनेक्ट करना चाह रहा है, जो भी ये पर्सन है, और ये पर्सन कनेक्ट करने की चाहत रखने के बावजूद भी आपसे कनेक्ट इस वजह से नहीं कर रहा है क्योंकि इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप इस पर्सन की बातों को समझ नहीं सकते हैं। आपके लॉजिक्स अब बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो गए हैं, आप इस पर्सन की बात को बिल्कुल भी नहीं समझेंगे। ये पर्सन बात किसी डायरेक्शन में करेगा और आप समझेंगे किसी और डायरेक्शन में, और इस पर्सन के पास इतना स्टैमिना नहीं है, इतने ज़्यादा तथ्य नहीं है जिससे ये पर्सन अपनी बात को आपके सामने क्लियरली साबित कर पाए, ठीक है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपने ना अपना ही जोन बना लिया है और उस जोन से आप बाहर नहीं निकलने वाले हैं, और उस जोन को तोड़ पाना किसी के बस की बात नहीं है, ठीक है। आपको जो सही लगता है अपने जीवन में आप वही करते हैं, और ये सब कुछ इस वजह से हुआ है क्योंकि आपकी एक बहुत बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। अब आपके लिए आपका जो डिवाइन पाथ है, जो स्पिरिचुअल पाथ है, बस वही अब सब कुछ है। आपके लिए थ्री डी की एनर्जीज जो हैं वो मैटर नहीं करती हैं, ऐसा इस पर्सन को आपके लिए फील होता है। इस पर्सन को ऐसा भी लगता है कि आप ना अपने दुख को छुपाते हैं, आप अपने बोर्डम की एनर्जीज को छुपाते हैं, आप सामने वाले पर्सन से बहुत सारी चीज़ें एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं या अपनी लाइफ से बहुत सारी चीज़ें एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, लेकिन उन बातों को आप खुलकर कभी भी किसी के सामने नहीं कहते हैं। ये ये पर्सन आपको लेकर फील करते हैं, ठीक है। मैं नहीं कह रही हूँ कि आप ऐसे ही हैं, लेकिन इस पर्सन को आपको लेकर ये सारी फीलिंग्स आती हैं, ठीक है। अब हम एक और डेक से देखेंगे कि जिनके बारे में आप सोच रहे हैं वो पर्सन आपको लेकर क्या फील करते हैं। आइए जानते हैं। आप जिस पर्सन के बारे में सोच रहे हैं वो पर्सन आपको लेकर क्या फील करते हैं। तो पहला कार्ड है पोस्टपोनमेंट का कार्ड है। The next card over here is receptivity का कार्ड है। The next card over here is courage का कार्ड है। The next card over here is the outsider का कार्ड है। And bottom of the deck पर गाइडेंस का कार्ड है। ओके, तो इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपने ना इस पर्सन को अपनी लाइफ से कंप्लीटली निकाल दिया है। आपने अपनी लाइफ का नज़रिया बिल्कुल चेंज कर लिया है और उस नज़रिए में ये पर्सन आपकी लाइफ में फिट नहीं बैठते हैं।
इस पर्सन को आपके साथ ग्रजेस हैं, गुस्सा है, ठीक है। और इस पर्सन को ऐसा लगता है कि जो भी आपको डिवाइन की तरफ से चीज़ें आती हैं या आप मेडिटेशन में जो चीज़ें एक्सपीरियंस कर रहे हैं, आप उसी पाथ पर चल रहे हैं, आप किसी की मजबूरी को नहीं समझते हैं। अगर कोई पर्सन मुसीबत में भी है तो आप उसमें सिर्फ अपनी स्पिरिचुअलिटी ऐड करने की कोशिश करते हैं। आप ये बात नहीं समझते हैं कि उस पर्सन की भी कुछ मजबूरियाँ होंगी। इस पर्सन को आपको देखकर बहुत ज़्यादा हैरानी होती है। इस पर्सन को ये फील होता है कि आपके अंदर ना बहुत ज़्यादा हिम्मत आ गई। आप पहले इतने ज़्यादा स्ट्रेंथ की एनर्जीज में नहीं रहा करते थे, अब आपका जो करेज है वो बढ़ गया है। अब आप हर एक मुश्किल चीज़ को करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको जिसने पास्ट में कभी हर्ट कर दिया उसको माफ़ करने के लिए आप तैयार नहीं। मैं ये नहीं कहूँगी कि ये आप कर रहे हैं, बट इस पर्सन को ऐसा लग रहा है क्योंकि ये पर्सन आपकी लाइफ को बाहर से देख रहा है। ये पर्सन आपको स्टॉक करता है, ये पर्सन आपकी लाइफ में झांकने की कोशिश करता है कि आपकी लाइफ में एग्जैक्टली क्या चल रहा है। बट इस पर्सन को भी पता है कि अपने किसी हरकत की वजह से इस पर्सन ने आपके और अपने बीच में ये गैप क्रिएट कर लिया है। ये पर्सन इस गैप को ख़त्म भी करना चाहता है, बट इस पर्सन को नहीं पता है कि वो चीज़ कैसे होगी। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि ये जो ताला लगा है ना इस गेट पर, ये ताला आपने लगाया है। इस पर्सन ने हमेशा के लिए आपको नहीं छोड़ा था, लेकिन आज जब ये पर्सन किसी मुसीबत में है तो आप शायद उस चीज़ को समझने के लिए तैयार ही नहीं है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपको इस पर्सन के बारे में एक थॉट देना चाहिए, आपको डिवाइन से ही चाहे इस चीज़ पर गाइडेंस लेनी चाहिए कि ये पर्सन आपके लिए सही है या गलत है, ठीक है। तो ये जो आज की एनर्जी निकल कर आई है ना, बहुत ही अलग किस्म की एनर्जी निकल कर आई है। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपने किसका नाम सोचा था। नाम बताने की ज़रूरत नहीं है, उस पर्सन के साथ आपका क्या रिलेशन है वो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कुछ दिनों के बाद मैं भी ये रीडिंग ज़रूर देखूंगी, मैं भी जानना चाहूँगी कि किसने मेरे बारे में इस तरह से सोचा है। चलिए, I hope आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे।
सो, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। Thanks for watching. See you soon.